ICICI Bank है जो बिल्कुल रिवर्स खड़ा है एसबीआई के। अगर एसबीआई डेज लो टेस्ट कर रहा है, दिखाओ जरा स्क्रीन पर ICICI Bank, तो ICICI Bank अच्छी रिकवरी टेस्ट कर रहा है। तो एक ही सेगमेंट की दो बड़ी कंपनीज कैसे डाइवर्जेंस दिखाती हैं, इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल आज का ट्रेड है। एक काम मैं करता हूँ, एक वीक और एक स्ट्रॉन्ग शेयर जरा बैंकिंग से पता कर लेता हूँ। ऑलरेडी सीयूबी के बारे में, यानी कि आ, आ, के बारे में हमको पहले बता चुके हैं रजत सर। रजत सर, एक बैंक का स्ट्रॉन्ग और एक बैंक का वीक काउंटर आप और बता सकते हो?
तो हमको ICICI Bank थोड़ा ऊपर की तरफ चल रहा है, ये ठीक बात है, अच्छी लग रहा है। बट मैं जहां तक अब बोलते बोलते मैंने ढूंढा था, बट ज्यादातर नीचे जाने की संकेत ही मिल रहे हैं, तो इसीलिए मैं बोलूंगा कि ये आईसीआईसीआई में स्ट्रेंथ है, इसमें आप रुचि रख सकते हैं ऊपर की तरफ जाने के लिए। और IDFC First Bank वो ऐसी जगह पे पहुंच रहा है कि वो उस लेवल पे, मतलब ये कोई कारण से 70 से 68 ये रेंज के आसपास आ जाए तो इसमें लॉन्ग टर्म के लिए खरीदारी कर सकते हैं, क्योंकि ये जो लेवल है ये आईसी IDFC First Bank के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण सपोर्ट है, वहां पे खरीदारी करना ही चाहिए। लेकिन एसबीआई, एचडीएफसी बैंक भी मुझको अच्छा नहीं लगता है। आईसीआईसीआई भी एक डबल टॉप जैसा बनाया है 1250 के आसपास। सो अगर कोई भी रैली आप दिखेंगे तो वो पुल बैक रैली रहे।
आप ये कह रहे हैं कि IDFC First Bank मेरे को सत्तर रुपये के आसपास लॉन्ग टर्म के लिए रखना है, तो सर मैं सत्तर रुपये की अगर बाय डालता हूँ इस केस में मेरे को स्टॉप लॉस दोगे आप आईडीएफसी फर्स्ट के अंदर?
छाछठ रुपया अस्सी पैसे।
कितना सर, कितना टारगेट स्टॉप लॉस वापस बताना एक बार।
Sixty six point eight zero, sixty six point eight zero.
ठीक है, और टारगेट क्या रखूं सर इसका?
देखिए, आप लंबी अवधि के लेंगे तो यह मैं तो मानता हूं कि ये 100 से 110 इनिशियल टारगेट है, उसके बाद में फिर 122 का भी टारगेट होगा, लेकिन वो होने में टाइम लगेगा। देखिए, एक चीज है कि इसका जहां तक मेरा as far as I can remember, हम जो देखा था कि इसका रिटर्न ऑन एसेट्स 1.17 था। जब तक ये 1.75 के ऊपर जा नहीं पा रहा है तो मेजर एफआईआई बाइंग तो यहाँ पे होगा नहीं। लेकिन ये वैद्यनाथन साहब ने किया, बोला है कि थर्ड क्वार्टर से अच्छी प्रदर्शन दिखने लगेगा और ये काफी अच्छी ऊपर की तरफ मूवमेंट दे सकता है अगर उनका आना जो वो उन्होंने जो सोच रहे हैं वो सही बना तो। तो और इस लेवल पे जहां पे हम आपको लेने के लिए सलाह दे रहे हैं। इस लेवल पे मैंने पिछले बार भी देखा था जब गिर के आ रहा था तो इस लेवल पे बहुत अच्छी बाइंग होता है, तो ये बाइंग करने की जगह है। और किसी को अगर 100 के ऊपर जाएगा नहीं जाएगा, 92 से लेके 96 के बीच में एक बार कुछ प्रॉफिट टेकिंग की संभावना रहेगा। अगर यहाँ से ऊपर की तरफ चलने लगे तो, तो वहां से बुक कर लीजिएगा। But for the long term it is one of the banks I trust.
Done sir, तो हमने आईडीएफसी पे सर स्टैंपिंग भी कर दिया। आप बता रहे हैं कि इसमें सत्तर रुपये के अंदर एंट्री करनी है, छियासठ रुपये अस्सी पैसे का स्टॉप लॉस लगाना है और एक सौ दस रुपये का आप थोड़ा टारगेट दे सकते हैं। यानी कि अगर आप ये पूरा साल भी इसको रुक जाते हैं, अभी हम सितंबर में चल रहे हैं, उसे फाइनेंशियल ईयर भी पूरा रुकते हैं, मेरे को लग रहा है कि एक बेट अच्छी हो सकती है। ये रजत बोस की तरफ से दिया गया ट्रेड है, हमने उनसे पूछा, स्टॉप लॉस टारगेट के साथ बांध के हमने आपको दिया है। देखिए बैंक निफ्टी ने धीरे धीरे करके अपने सारे लॉस को ख़त्म किया है, उसमें से ICICI Bank को थैंक यू करेंगे हम। ICICI Bank ने काफ़ी हद तक एसबीआई के डैमेज को ख़त्म किया। आपको बताऊं, सिर्फ एसबीआई ही रुक जाए ना, चलने से रुक जाए तो आपका काम बन सकता है, क्योंकि एचडीएफसी तो फ्लैट है और ICICI Bank करीब आधा परसेंट ऊपर है। ये दोनों बैंकों के पास इतना दम है कि बैंक निफ्टी को कम से कम यहाँ से वापस से पचास आठ सौ और इक्यावन हज़ार की कैपेसिटी तक लेके आने की हिम्मत है, ठीक। बट एसबीआई का लॉस रुकना चाहिए और आईसीआईसीआई की बढ़त खत्म नहीं होनी चाहिए, बस ये दो चीज़ें अगर होती हैं तो। बट फिर भी आप बहुत ही सिलेक्टिव रहिए, सिर्फ अभी वेट एंड वॉच कीजिए, नोटिस कीजिए। ऐसा नहीं कि अगर हमने कोई पॉइंट बोला है तो आपको तत्काल में वो काम करना है। आप सोचिए, समझिए, वित्तीय सलाहकारों की राय लीजिए, फिर उतर के आइए मार्केट के अंदर, आपको अच्छे अच्छे ट्रेड ज़रूर दिखेंगे।